जमू कश्मीर के सोपूर कस्बे में सिक्योरिटी फोर्सेज के बंकर पर बुर्का पैने महिला द्वारा किये गए पैट अल्बम हमले ने घाटी में विध्वनसक गत्विदियों को अंजाम देने के लिए वुमेन ओवर ग्राउंड वरकर्स का इस्तिमाल करने से आतंकवाद आसिया अंद्राभी के कॉंटेक्ट में आई थी जो पहले से ही नेशनल इन्वस्टिकेशन एजन्सी यानि एनई ये द्वारा दर्जिट टेरर फंडिंग मामले में जेल में बंद है आपको बता दें कि बुर्का पैने महिला मंगलवार शाम सोपूर में सिक्योर्टी बंक तब हुई जब पुलिस ने सेव के लिए मशूर सोपूर के साथ साथ हंद्वाडा जिले में फैले विबिन्ट सोर्से से बातचीत की 38 अक्तर के खिलाब दो मामले दर्ज हैं जिन में से एक 2021 में नार्थ कश्मीर के हंद्वाडा में प्रतिबंदित लशकरे त्वेबा आतं प्रोटी फोर्चेज के कड़े प्रहारों का सामना कर रहे है आतंकवादी घुट अब वूमेन ओजी डबलू को उनके नापाक मनसूबों को अंजाब देने के लिए उलजा रहे हैं जिसमें हद्गोले फैकना या कोरियर के रूप में काम करना चामिल है हनाफिया स्कूल से पकड़ने के लिए सक्री रूप से काम कर रही थी आईजीपी कश्मीर विजे कुमार ने बताया कि वे लश्करे त्वेबा की और गरण वर्कर के तोर पर काम कर रही थी उन्होंने का कि हम काफी वक्त से आतंकवादी समों द्वारा महिलाओं को रोजगार देते हुए जा था आईजीपी ने काया ऐसी कुछ और महिलाएं पुलिस के रडार पर हैं और हम उनसे पेशेवर तरीके से निपट रही हैं जूए के अपडेट रहे हमारे साथ अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बुक पेज लाइक ज़रूर करें For independent please contact 705-109-1811